सबसे पहले मैं आज आपसे फिर से यही क्वेश्चन पूछूंगा जैसे मैंने कल पूछा था कि मज़ा आया कि नहीं, क्योंकि आज भी बहुत अच्छे मूवमेंट हम लोगों ने कैप्चर किए हैं। एडलविस अच्छा प्रॉफिट बनाए, और अगर किसी के पास होल्ड है, मतलब अगर आपने बाय किया स्विंग के लिए तो होल्ड कर सकते हैं, 100 तक मेरे हिसाब से स्टॉक को जाना चाहिए। अगला स्टॉक देखते हैं। अगला स्टॉक है VBL। ये थोड़ा सा अच्छा हुआ है, इसको कोई ट्राई करना चाहे तो 1530 पे ट्राई कर सकता है, ठीक है, 1530 पे ट्राई कर सकता है या फिर 1550। सबसे बेस्ट मेरे हिसाब से 1530 रहेगा, क्योंकि अगर 1530 पे आ गया ना तो ये 1550 पे भी आ ही जाएगा। पचास परसेंट, सॉरी पचास नहीं, सत्तर अस्सी परसेंट चांस है। अगला स्टॉक देखते हैं। अगला स्टॉक है टाटा कम्युनिकेशन। टारगेट यही रहेगा 1850 के आसपास, बता ही चुका हूँ मैं आपको। दीप इंडस्ट्रीज़ तैयार होगा, थोड़ा समय लगेगा। एलजी रबर, इसमें एसएल हिट हो गया था हम लोग का कल के दिन। उसके अलावा कार्ट्रेड, आलू वालिया कंस्ट्रक्शन, इस स्टॉक में बेसिकली हम लोग ने टारगेट आज के दिन बुक किया है। मैंने आपको बताया भी था टेलीग्राम पे कि मैं इसमें से एग्जिट हो रहा हूँ, ठीक है। और जो भी मैं स्टॉक बताता हूँ ये कोई भी रिकमेंडेशन नहीं रहता है स्टॉक को बाय सेल करने का, ये जस्ट एनालिसिस रहती है कि आप, आप बस ये देखिए कि मैं क्या चेक कर रहा हूँ। देखिए अगर ये रेंज ऐसे बन रही है तो मैं वहाँ पे कैप्चर ही नहीं करूँगा, मुझे इस तरह के मूव कैप्चर करने हैं, जल्दी से जल्दी पैसा बने जहाँ पे। तो आप बस ये देखिए कि मैं क्या चीज़ चेक कर रहा हूँ, उसी के आधार पे आपको भी देखना है और आप भी आराम से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये बात होती है। अगला स्टॉक देखते हैं। अगला स्टॉक है प्लेटिनम इंडस्ट्रीज़। इसको वॉच लिस्ट में रखिए, ये बहुत ख़तरनाक पैसा बना के दे सकता है। हालांकि बहुत वोलेटाइल स्टॉक हो चुका है, यहाँ से यहाँ तक 10% का मूव, और 10% ये आराम से ऊपर नीचे हो जाता है। मैं आपको दिखा रहा हूँ आज के दिन क्या खेल खेला है इन लोगों ने। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ से तेज़ी से ऊपर गया, उसके बाद फिर विक बनाकर वापस से नीचे आया, यानी कि 10% टॉप से गिरा है, टॉप से 10% गिरा है। कोई ना कोई होगा जिसने यहाँ पे ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट है ना, ये एक सेकंड दिखाते हैं हम आपको, ये ब्रेकआउट है, किसी ना किसी ने यहाँ पे ख़रीदा होगा, कन्फर्म मैं बता रहा हूँ, तभी तो ये वॉल्यूम है। ये वॉल्यूम कहाँ से आ गया आप बताइए, अभी आपको और अच्छे से दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे चलिए वॉल्यूम आया है, ठीक है, ये कैंडल के हाई पे किसी न किसी ने बाय किया होगा, रिटेलर हो सकता है ना हो, चलिए मान लेते हैं। यहाँ पे तो रिटेलर हैं, ये तो आप मानेंगे 5 लाख का वॉल्यूम इस कैंडल के हाई के ऊपर गया है, ब्रेकआउट दिखा होगा लोगों को, यहाँ पे ख़रीद लिया है, यहीं पे सेल करके निकल गए बड़े प्लेयर। तो यही मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपकी एंट्री यहाँ पे है और आपका स्टॉक 5% नीचे है, तो अगर वहाँ से स्टॉक चल रहा है तो लेस चांस है कि ये ब्रेकआउट सफल हो। ठीक है, मतलब मैक्सिमम टाइम मैंने क्या देखा है कि स्टॉक जाता है थोड़ा सा ऊपर जा करके रिवर्स कर जाता है, तो उस केस में आपका ऐसे ही जाएगा, तो कोई फ़ायदा नहीं है। याद रखें आपको स्टॉक अगर एक परसेंट दो परसेंट नीचे तभी बेस्ट रहेगा, क्योंकि वहाँ से आठ दस परसेंट ऊपर जा सकता है और आएगा तो एसएल आपका ज़्यादा से ज़्यादा लेगा। अगला स्टॉक है वेल्सपन इंटरप्राइजेस, जिसके पास है होल्ड कर सकते हैं, 425 का टारगेट रहेगा। IRFC कल ही के दिन बताया था, लोग दस दस दिन, दिन से चिल्ला रहे हैं, हमने आपको दो दिन एक ही दिन में बता दिया कि स्टॉक भाग सकता है। बढ़िया पैसा बना इसमें आज के दिन, एग्जिट कर गए हम लोग। अगला स्टॉक देखते हैं कोचिन शिपयार्ड। आई होप किसी ने आपको ये बताया नहीं होगा, हम ही ने बताया था कल के दिन, और अच्छा स्टॉक ने परफॉर्म किया। पहले तो लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या चल रहा है, ऊपर गया फिर नीचे आ गया, कुछ लोग यहीं सेल कर दिए होंगे, लेकिन मैंने एक एरिया मार करके रखा था, इसके नीचे अगर निकलता तो मैं एग्जिट करता, लेकिन ये स्टॉक निकला नहीं, वापस शाम को चला गया ऊपर, हमने सेल कर दिया, बना लिया प्रॉफिट। तो वही आज अच्छा दिन ज़्यादा गया है, प्रॉफिट ज़्यादा stocks में मिले हैं। उसके अलावा जियोजिट इसमें एसएल गया है और वेल्सपन कॉम, वेल्सपन कॉर्प इसमें भी एसएल गया है। उसके बाद अब वो स्टॉक जो आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं कल के दिन, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे नंबर वन पे स्टॉक है हेरिटेज फूड, ये स्टॉक बेस्ट है तीन सौ चौंसठ के ऊपर। ये दिख रहा है ना वॉल्यूम कहाँ जा रहा है, वॉल्यूम रिटेलर्स की एग्जिट है यहाँ पे। छोटा कंसोलिडेशन या फिर कह लीजिए छोटा रेंज में जब स्टॉक काम करता है, वो भी मिड स्मॉल कैप, तो कुछ ना कुछ वहाँ खेल है, या तो ये होने वाला है या तो अपसाइड, ये समझिए। तो अपसाइड अगर जाने वाला होगा तो ये लेवल क्रॉस करेगा, इससे ऊपर ही तो होके जाएगा ना। तो इसीलिए अगर यहाँ पे स्टॉक जाता है तो मेरे हिसाब से अच्छा मूवमेंट आ सकता है, जैसे इस प्रकार से यहाँ पे आया था। अगला स्टॉक देखते हैं। अगला स्टॉक जो है, अब नोट करना शुरू करिए कॉपी में, जैसे मैंने आपको बताया हेरिटेज फूड, इसको भी नोट करिए कॉपी में। इसके अलावा आदित्य बिरला फैशन, ये स्टॉक बेस्ट तो नहीं है लेकिन अच्छा है, 0.5 आर के साथ इस लेवल के ऊपर ट्राई किया जा सकता है, यहाँ पे एसएल रहेगा, ठीक है, one ratio two minimum target. अगला स्टॉक आईटीआई, ये स्टॉक में कुछ ना कुछ दम दिख सकता है मेरे हिसाब से। ये स्टॉक कल के दिन अच्छा परफॉर्म करना चाहिए, तीन सौ इक्यावन तक मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ। बेस्ट नहीं है, अच्छा है, बेस्ट नहीं है, इससे अच्छा मैं आपको दिखाऊंगा स्टॉक, लेकिन इसमें बस यही है कि वन रेशो वन तक इसमें आप उम्मीद कर सकते हैं। अगर कोई बाय करना चाहे तो इस लेवल के ऊपर बाय कर सकता है, यहाँ पे स्टॉप लॉस रहेगा, वन रेशो टू मिनिमम इसमें कैप्चर करना होगा। इसमें मैं कहूँगा zero point two five R के साथ जाएंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, वन आर के साथ जाना थोड़ा सा यहाँ पे रिस्की है। अगला स्टॉक एक्सिकॉम, अब इसको आप रख सकते हैं रेडार में, आईटीआई से अच्छा ये स्टॉक है, इसको कोई बाय करना चाहे तो कर लीजिएगा, 290 के ऊपर एक्शन आ सकता है, ठीक है। ये लाइन जो है ये ट्रेंड लाइन क्रॉस हो चुकी है, इसका ब्रेकआउट आ चुका है, इसके ऊपर जैसे निकलेगा स्टॉक अच्छा परफॉर्म करेगा। एसएल इसमें तीन परसेंट रहेगा, ठीक है, और टारगेट वन रेशियो टू रखना पड़ेगा। अगला स्टॉक देखते हैं, अगला स्टॉक है जमुना ऑटो। स्टॉक अच्छा तो है, लेकिन इसको ही मैं कहूँगा 0.25 आर के साथ ट्राई करना ज़्यादा सही रहेगा। इस स्टॉक में 136 के ऊपर एंट्री है और दो परसेंट का स्टॉप लॉस रख के इसमें आप काम कर सकते हैं, वन रेशियो टू टारगेट। जितने 0.25 हैं आप चाहे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला स्टॉक देखते हैं। अब वो स्टॉक जो बहुत अच्छे हैं, जिनको बाय करने से बहुत अच्छा मूवमेंट मिल सकता है, सबसे नंबर वन पे स्टॉक है मिंडा कॉरपोरेशन। 433 के ऊपर एक्शन आना चाहिए मेरे हिसाब से इसमें, और उसके बाद इसमें जो स्टॉप लॉस रहेगा वो तीन परसेंट के आसपास रहेगा। अगला स्टॉक जो कि बेस्ट है आर्टेमिस मेडिकेयर सर्विसेज लिमिटेड, ये स्टॉक अच्छा हो जाएगा। 195 के ऊपर बाय कोई चाहे तो कर सकता है। यहाँ पे एक बार ट्रैप किया था, नीचे आ गया। मेरे हिसाब से यहाँ पे ज़रूर कुछ एक्शन आना चाहिए। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस की बात करें, तीन परसेंट का स्टॉप लॉस रखना ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ी से स्टॉक नीचे भी आ जाता है। अगला स्टॉक देखते हैं। अगला स्टॉक है सेलो। जी हाँ, सेलो वर्ल्ड लिमिटेड। ये स्टॉक काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे। अराउंड जब ये स्टॉक निकलता है वन नाइन सिक्सटी पे निकलता है तो एक्शन आ सकता है। नौ सौ साठ के ऊपर एक्शन इसमें आ सकता है। स्टॉप लॉस इसमें आपको रखना पड़ेगा ऑलमोस्ट सैंतीस रुपये का, चालीस मान सकते हैं इसको आप। अगला स्टॉक देखते हैं होंडा आई पावर प्रोडक्ट। अब ये जो स्टॉक है ये थोड़ा सा मतलब ट्रेंड को आप राइट करेंगे, इस तरह से इसमें बेसिकली एक्शन दिख रहा है। और आप चाहे तो इसमें एंट्री ले सकते हैं टू एट नाइन एट, उनतीस सौ मान लीजिए, उनतीस सौ के ऊपर स्टॉक जो है एक्शन आना चाहिए इसमें। और रही बात स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस इसमें रखना होगा सौ रुपये का स्टॉप लॉस पर्याप्त है, अच्छा है। अब सबसे लास्ट स्टॉक जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसका नाम है स्वराज इंजन। पिछली बार आपने देखा होगा यहाँ पे बेसिकली हम लोगों ने ट्राई किया था, शायद कुछ लोग ट्रैप भी हो गए होंगे, उसके बाद दोबारा से स्टॉक आया वापस से। अब यहाँ पे जो स्टॉक है वो लेवल निकालने पे बहुत अच्छा मूवमेंट दे सकता है, पच्चीस सौ के आसपास जो है। देखिए जो भी फंडामेंटल अच्छी कंपनी है लेवल सबके तब निकलेंगे, तो इसमें जो एंट्री बनेगी वो पच्चीस सौ के आसपास बनेगी। और इसमें स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस इसमें दो परसेंट तो रखना ही पड़ेगा, ठीक है। पचास पचपन रुपए के आसपास स्टॉप लॉस आप इसमें रख सकते हैं। मैं पचपन बोलूँगा, पचपन एक अच्छा स्टॉप लॉस दिख रहा है यहाँ पे। एक्शन आ सकता है इसमें, और इसमें जब एक्शन आता है ना स्टॉक सुनता नहीं कहीं किसी की। ये देखिए यहाँ पे एक घंटे में ही छः परसेंट, फिर उसके बाद चार परसेंट, मतलब दस ग्यारह परसेंट इस स्टॉक के लिए कुछ नहीं है। तो यहाँ से स्टॉक अगर चलेगा तो एक नया हाई, यानी कि ये जो पिछला रेजिस्टेंस है इसको भी क्रॉस करते हुए देखने को ये स्टॉक मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक आप इसमें प्लान कर सकते हैं, इसके ऊपर तक मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एंट्री होगी अगर पचपन रुपये का स्टॉप लॉस और टारगेट इसके ऊपर इस प्रकार से। तो वन रेशियो थ्री तो उसमें कैप्चर आराम से किया जा सकता है। बाकी मैं आपको यही रूल बताऊंगा, वन रेशियो टू पे fifty percent, remaining fifty percent one ratio three पे या फिर सी टी सी पे, सिंपल सी बात। बाकी एक और स्टॉक है जो ठीक लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, उसका नाम है एक्साइड इंडस्ट्रीज़। अब according to P S E R strategy ये स्टॉक बेस्ट नहीं लग रहा है, लेकिन ठीक है, स्ट्रक्चर इसका अच्छा है, चार सौ पचासी के ऊपर ट्राई कोई करना चाहे तो कर सकता है। और इसमें स्टॉप लॉस आपको मिनिमम पंद्रह रुपये का रखना पड़ेगा। बेस्ट नहीं है लेकिन अब कर सकता है परफॉर्म, क्योंकि मैं देखिए मैं मेरा काम ये है कि मैं P S E R strategy के थ्रू जो stocks मिलते हैं उन्हीं stocks में काम करता हूँ और उन्हीं में एक्शन आता है। मुझे क्या ज़रूरत है दुनिया भर के stocks देखने की, खाली टाइम थोड़ी ना है कि एक दिन में बैठ के हज़ार stocks देखेंगे पूरे टाइम, या फिर किसी की फालतू में आलोचना करें। ये सब ये सब मतलब खाली लोग जो बैठे हैं उनका ये सब काम है, ठीक है। बाकी एक स्टॉक और है लुपिन, इसको भी देख सकते हैं सत्रह सौ के ऊपर, ये भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। इसमें भी अगर कोई चाहे तो एंट्री तो ले सकता है अराउंड इस लेवल के क्रॉस होने पे। ऐसे रखिएगा यहाँ पे तीन चार परसेंट का। मैं इसमें पर्सनली ट्रेड नहीं करूँगा, मैं P S E R strategy के थ्रू जो stocks मिलते हैं उन्हीं पे काम करता हूँ। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने दोस्त भाइयों के साथ शेयर करिए वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।